हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं शरद कुमार चौरसिया एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Careerinaction पे। लगन आपकी, एडवाइस हमारी। तो कल मैं आप लोग को सिखाया था प्रॉफिट लॉस का, सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस। ओके, ये एप्टीट्यूड का पोर्शन और इसी का जो प्रॉफिट लॉस का जो सेकंड पार्ट है मार्केट प्राइस और डिस्काउंट, ठीक है, उसका मैं बता देता हूँ आज, ठीक है। हालांकि इससे बहुत कम चांस होते हैं क्वेश्चन आने के, लेकिन फिर भी अगर एग्जामिनर का मूड किया तो डाल देता है, एक आध क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। फिर भी आप लोग पढ़ लीजिए, कॉन्सेप्ट कर लीजिए, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप लोग तो छोड़ने वाले नहीं है क्वेश्चन, ठीक है। तो बस आपको करना है, पढ़ लीजिए, ज़्यादा कुछ है नहीं। यहाँ पे वहाँ पे जैसे कॉस्ट प्राइस काम करता था, यहाँ पे मार्केट प्राइस काम करेगा। वहाँ जैसे लॉस होता था, लॉस परसेंट होता था, यहाँ पे डिस्काउंट परसेंट है, यहाँ डिस्काउंट है। ओके, तो आप ऐसे ही ट्रीट करिएगा, वहाँ कॉस्ट प्राइस को मार्केट प्राइस यहाँ ले लीजिएगा, और जैसे वहाँ लॉस करते थे यहाँ पे डिस्काउंट करते हैं, ठीक। अब देखिए, जैसे हम लोग पहले यहाँ पे कर, देखेंगे क्या, अगर डिस्काउंट निकालना हो, ठीक है, डिस्काउंट निकालना हो तो हमें मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस जो दिया रहेगा माइनस सेलिंग प्राइस रहेगा, ठीक है। हमेशा याद रखिएगा मार्केट प्राइस सबसे ज़्यादा रहेगा, ठीक है, मार्केट प्राइस हमेशा सबसे ज़्यादा रहेगा। डिस्काउंट निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मार्केट प्राइस में से सेलिंग, सेलिंग प्राइस माइनस कर देंगे, ठीक है, वहाँ डिस्काउंट निकल आएगा, ठीक है। उसी तरह अगर हमको आ, क्या चाहिए, डिस्काउंट परसेंटेज चाहिए, ठीक है, कितना परसेंट डिस्काउंट, ठीक है, तो मार्केट, मार्केट प्राइस क्या करेंगे हम लोग, मार्केट प्राइस कर देंगे माइनस सेलिंग प्राइस करेंगे डिवाइडेड बाई मार्केट प्राइस करेंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे, ये आपका आ जाएगा क्या, डिस्काउंट परसेंटेज आ जाएगा, ठीक है, डिस्काउंट परसेंटेज आ जाएगा आपका, ठीक। तो यही है। और इसके साथ साथ ये भी आप याद रखिएगा कि मार्केट प्राइस को हम लोग क्या कहते हैं, लिस्ट प्राइस भी कहते हैं, ठीक है, लिस्टेड प्राइस या लिस्ट प्राइस भी कहते हैं, क्लियर, याद रखिएगा। और मार्क प्राइस अगर हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस आपका कितना होगा, एट्टी रुपीज़ होगा, और सेलिंग प्राइस क्या होगा आपका, सिक्सटी रुपीज़ होगा अगर डिस्काउंट दिया है तो, ठीक है, याद रखिएगा, क्लियर। अब देखिए, अगर हमको डिस्काउंट निकालना होगा, मान लीजिए मार्केट प्राइस कितना है, सौ रुपये है, और सेलिंग प्राइस कितने पे बेचा, मार्केट प्राइस जो है सौ रुपये है, बेचा कितने पे है, साठ रुपये पे है, तो दोनों को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, चालीस रुपये, ठीक है। तो ये आपका डिस्काउंट हो गया, ठीक है, ये डिस्काउंट हो गया। अगर आपको डिस्काउंट परसेंटेज निकालना है तो ये चालीस रुपये डिवाइडेड बाई जो मार्केट प्राइस है हंड्रेड इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है, तो आपका डिस्काउंट परसेंट आ जाएगा, यानी चालीस परसेंट आपका डिस्काउंट आ जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट था। तो चलिए अब क्वेश्चन पे चलते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है पहला वाला, ये नॉर्मल फार्मूला बेसिस पे है, ठीक है। इसके बाद बाकी जो क्वेश्चन है वो थोड़े से लेवल के हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन इसलिए मैं पहला लाया हूँ कि आपको समझ में आ जाए कि फार्मूला पे आप लोग कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है, फार्मूला पे कैसे ये चीज़ होती है, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला देखिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एन अलमीरा is sold at rupees पाँच हज़ार दो सौ पच्चीस after allowing a discount of पाँच परसेंट।
फाइंड इट्स मार्केट प्राइस। देखिए यहाँ पे मार्केट प्राइस पूछ रहा है कि मार्केट प्राइस क्या होगा अगर कोई एक अलमीरा को बेचा जा रहा है, यानी सोल्ड करना मतलब सेलिंग प्राइस एसपी, ठीक है। सोल्ड करना कितना, एसपी कितना दिया है, पाँच हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये पे किसी एक अलमारी को बेच रहे हैं। आफ्टर अलाउइंग डिस्काउंट ऑफ पाँच परसेंट, पाँच परसेंट डिस्काउंट देने के बाद उसको इतने पे बेचा जा रहा है, ठीक है। तो मार्केट प्राइस कितना होगा, यानी मैं आपको फॉर्मूला क्या बताया कि डिस्काउंट जो होता है वो market price minus selling price होता है, ठीक है। तो आप यहाँ से ये देख लीजिएगा कि यहाँ पे डिस्काउंट दिया है पाँच परसेंट, ठीक है, और सेलिंग प्राइस दिया है कितना आपको पाँच हज़ार दो सौ पच्चीस, मार्केट प्राइस पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए ट्रिक मैं बताता हूँ, आप फॉर्मूले से मत करिएगा सॉल्व, ठीक है, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। वैसे इसमें क्या करेंगे आप लोग, मार्केट प्राइस जो भी, जो भी आएगा सेलिंग प्राइस में हम लोग पाँच परसेंट ऐड कर देंगे तो हमारा मार्केट प्राइस निकल आएगा। लेकिन हम लोग को शॉर्ट ट्रिक अपनाना है, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक, शॉर्ट ट्रिक के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए मार्केट प्राइस कोई भी चीज़ हम लोग हंड्रेड लेके चलते हैं, ठीक है। मान लो मार्केट प्राइस हंड्रेड है, ठीक है। अब पाँच परसेंट का डिस्काउंट दिया, यानी पाँच परसेंट का, पाँच परसेंट का डिस्काउंट देना मतलब पाँच परसेंट कम में बेचना, ठीक है। पाँच परसेंट सौ का कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। यानी नाइन्टी फाइव पे बेचा होगा, यानी सेलिंग प्राइस कितनी होगी, नाइन्टी फाइव होगी, और मार्केट प्राइस ये है, ठीक है। अब नाइन्टी फाइव पे बेचा है तो यहाँ पे बेचने का भी दाम दिया है, ठीक है। सेलिंग प्राइस ये भी दिया है और सेलिंग प्राइस ये भी है, तो इसको ये किसके बराबर है, पाँच हज़ार दो सौ पच्चीस के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा, इसको यदि डिवाइड करेंगे ना तो आपका जो वैल्यू आएगा वो आएगा 55 आएगा, ठीक है। जब एक की वैल्यू 55 है तो आपकी 100 की वैल्यू कितनी कितनी होगी, मल्टीप्लाई कर देंगे 55 से, यानी 5500 हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका मार्केट प्राइस, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। क्लियर, सिंपल सा है, मार्केट प्राइस हंड्रेड लीजिए, पाँच परसेंट डिस्काउंट पे बेचा है तो पाँच परसेंट कम कर दीजिए, यानी नाइन्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। पाँच परसेंट कम करेंगे तो नाइन्टी फाइव हो जाएगा, और ये नाइन्टी फाइव पे बेचा है और यहाँ पे बेचने का दाम भी दिया है तो नाइन्टी फाइव इसके बराबर हो जाएगा। यहाँ से एक की वैल्यू निकाल लेंगे, जब एक की वैल्यू निकाल लेंगे तो हम लोग मार्केट प्राइस हंड्रेड लिए थे तो फिफ्टी फाइव से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, वो मार्केट प्राइस आ जाएगा। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है Sumit offers a discount of twenty percent on all the items at his shop, ठीक, and still makes a profit of twelve percent. What is the cost price of an article marked at rupees two eighty. अब देखिए ये तो इंग्लिश वाले लोग के लिए था, हिंदी में बता दे रहा हूँ क्या है। सुमित ने ऑफर किया डिस्काउंट बीस परसेंट का, ठीक, जो भी उसके दुकान पे आइटम है सारे के लिए, ठीक है, और उसके बाद भी वो बारह परसेंट प्रॉफिट कमाता है, ठीक है, मतलब बीस परसेंट डिस्काउंट देने के बाद भी उसको बारह परसेंट का प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो उसका कॉस्ट प्राइस क्या होगा अगर उसका मार्केट प्राइस दो सौ अस्सी रुपया है, ठीक है।
कॉस्ट प्राइस आपसे पूछ रहा है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, सीधे मार्केट प्राइस आपको दिया है कितना, दो सौ अस्सी रुपये, ठीक। अब कॉस्ट प्राइस इससे कम होगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप लोग सेलिंग प्राइस निकाल लीजिए, ठीक है। सेलिंग प्राइस निकालने के लिए आपको आप लोग क्या करना पड़ेगा, जो डिस्काउंट दिया गया है यानी बीस परसेंट डिस्काउंट दिया है, तो यानी इसका बीस परसेंट मार्केट प्राइस का बीस परसेंट मार्केट प्राइस पे ही तो डिस्काउंट डिस्काउंट दिया गया है, तो मार्केट प्राइस पे हम लोग मार्केट प्राइस का बीस परसेंट निकालेंगे तो और जो भी आएगा वो इसमें से माइनस कर देंगे तो हमारा सेलिंग प्राइस निकल आएगा, ठीक है। जैसे two eighty into twenty percent निकालिए आप इसका, ठीक है। ये हो गया हंड्रेड से ये ये गया जीरो गया, ये जीरो गया, अट्ठाईस दूनी छप्पन, ठीक है। ये छप्पन, अब इस छप ये तो आपका बीस परसेंट आ गया किसका, टू एट्टी का, ठीक है। और टू एट्टी क्या है, मार्केट प्राइस है। अब छप्पन आ गया तो छप्पन माइनस करेंगे हम टू एट्टी में मार्केट प्राइस में, तो हमारा सेलिंग प्राइस आएगा ना। मतलब बीस परसेंट डिस्काउंट दिया यानी छप्पन रुपये का डिस्काउंट दिया है, तो छप्पन रुपये हम दो सौ अस्सी में माइनस करेंगे तो उतने में वो आ जाएगा कि जो हम बेचे हैं जितने रुपए में, ठीक है। तो अब यहाँ पे करिए आप टू एट्टी माइनस फिफ्टी सिक्स करेंगे तो कितना आएगा, इधर फोर बचेगा और इधर टू बचेगा और ये टू बचेगा, ठीक। ये हो गया आपका सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस निकल आया, ठीक। अब देखिए कोई भी चीज़ हम क्या बताएं, हंड्रेड लेते हैं, मान लीजिए सीपी हम लोग हंड्रेड ले लिए, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे क्या दिया है कि बारह परसेंट प्रॉफिट पे बेचता है, ठीक है। बारह परसेंट प्रॉफिट का कहने का मतलब बारह परसेंट प्रॉफिट पे बेचा तो यानी एक सौ बारह पे बेचा होगा। सौ का बारह परसेंट कितना हो गया, कॉस्ट प्राइस अगर सौ है तो इसका बारह परसेंट पे बेचा है, बारह परसेंट प्रॉफिट पे, तो एक सौ बारह हो जाएगा, ठीक है। सौ का बारह कितना हो जाएगा, बारह परसेंट हो जाएगा, एक सौ बारह हो जाएगा। अब ये इतने पे बेचा है यानी ये सेलिंग प्राइस है, बेचा है ना तो सेलिंग प्राइस है, और यहाँ पे हम लोग सेलिंग प्राइस निकाल चुके हैं, तो ये सेलिंग प्राइस किसके बराबर हो जाएगा, इस सेलिंग प्राइस के बराबर, तो ये टू टू फोर आ जाएगा। अब यहाँ से हम वन की वैल्यू निकाल लेंगे, ये इधर डिवाइड चला जाएगा तो कितने बार में जाएगा, टू बार में जाएगा, ठीक है। जब एक की वैल्यू दो आ गई तो हम यहाँ कॉस्ट प्राइस कितना लिए थे, सौ लिए थे, तो सौ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो, दो से मल्टीप्लाई, जब एक की वैल्यू दो है तो सौ की वैल्यू दो सौ हो जाएगी, तो ये आपका कितना क्या आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस आ जाएगा, ठीक है, दो सौ हो जाएगा। ये हो गया ऑप्शन सी करेक्ट, ठीक। ऐसे करते हैं, ठीक। मार्केट प्राइस पहले निकाल लिए, अब उसमें क्या बोला है कि डिस्काउंट दिया, आप कभी भी डिस्काउंट मार्केट प्राइस पे ही निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस पे कभी नहीं निकालेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। अगर प्रॉफिट या लॉस होगा वो आप सेलिंग प्राइस पे या कॉस्ट प्राइस पे निकालेंगे, लेकिन डिस्काउंट जहां आ जाएगा वो मार्केट प्राइस पे हमेशा निकलेगा, ठीक है। जो भी डिस्काउंट होगा वो मार्केट प्राइस का ही होगा। तो यहाँ पे मार्केट प्राइस टू एट्टी था, बीस परसेंट डिस्काउंट बेचा तो इसका बीस परसेंट निकालिए, कितना हो गया, छप्पन रुपये हो गया। तो कितने में बेचा, दो सौ अस्सी माइनस छप्पन रुपये, छप्पन रुपये की छूट दिया है ना, तो मार्केट प्राइस कितना था, इतना था, तो छप्पन रुपये की छूट दिया तो छप्पन रुपये इसमें से माइनस करेंगे तो वो आपका कितना आ जाएगा, ये टू टू फोर आ जाएगा, वो सेलिंग प्राइस आ जाएगा, इतने में बेचा है, ठीक है। अब मान लीजिए देखिए यहाँ पे प्रॉफिट आ गया, तो प्रॉफिट हम लोग किस पे लेंगे, सीपी पे लेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए हंड्रेड ले लिए सीपी, ठीक है, अगर बारह परसेंट प्रॉफिट लिया है तो हंड्रेड का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ बारह हो जाएगा। तो इतने पे बेचा है, एक सौ बारह पे बेचा है, ठीक है। ये सेलिंग प्राइस और ये सेलिंग प्राइस निकाल चुके हैं तो बराबर हो जाएगा। यहाँ से एक की वैल्यू निकालेंगे, जो भी आएगा वो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, कॉस्ट प्राइस आपका आ जाएगा, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन देखिएगा, इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये नहीं कि आपको डायरेक्ट फॉर्मूले पे आ जाएंगे, ठीक है। अगर मैं कराऊंगा सस्ते क्वेश्चन करा दूंगा, लेकिन कोई मतलब नहीं उस चीज़ का, ठीक है। आप लोग को उतना पता है, फॉर्मूला पता है कि क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। अगर बहुत ही ज़्यादा खुश रहा एग्जामिनर दे दिया तो आप लोग तो उसको छोड़ने वाले नहीं है, फॉर्मूला वाले क्वेश्चन को सीधे आप लोग उसको उड़ा देंगे। लेकिन आपको प्रैक्टिस इस चीज़ की करनी है, अगर इस ये देता भी इसी टाइप के सवाल हैं, ठीक है। तो बस इस पर फोकस करिए, कॉन्सेप्ट बनाइए और टाइम के अंदर मुश्किल से आपको तीस सेकंड के अंदर सारा चीज़ उड़ा देना है। ये समझा रहा हूँ आपको, इसलिए इतना टाइम लग रहा है, ठीक है। बाकी आप लोग कॉन्सेप्ट अगर क्लियर कर लेंगे तो इतना टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है a shopkeeper allows a discount of ten percent. Shopkeeper ने दस परसेंट का डिस्काउंट अलाउ कर दिया, ठीक, टू his customer, अपने कस्टमर को, ठीक है। उसके बाद भी उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, ठीक। Find the market price of an article which cost rupees four fifty to the shopkeeper, ठीक। अब देखिए वहां पे क्या पूछ रहा था, कॉस्ट प्राइस पूछा था और मार्केट प्राइस दिया था। अब यहाँ पे कॉस्ट प्राइस दिया है, मार्केट प्राइस पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए a shopkeeper allows a discount of दस परसेंट। मान लीजिए मार्केट प्राइस हम लोग ले लेते हैं सौ, ठीक। अब दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, यानी हमको दस परसेंट का डिस्काउंट देंगे तो कितने पे बेचेंगे, नब्बे पे बेचेंगे, ठीक। और उसके बाद भी वो बीस परसेंट का प्रॉफिट पा रहा है, ठीक है। अब बीस परसेंट का प्रॉफिट पा रहा है, यानी प्रॉफिट हम क्या बताइए, प्रॉफिट डिस्काउंट हम लोग किस पे निकालेंगे, मार्केट प्राइस पे निकालेंगे। तो मैंने टेन परसेंट डिस्काउंट पे ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे बीस परसेंट गेन दिया है, प्रॉफिट दिया है, तो हम किस पे निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस पे निकालेंगे, ठीक है। हमारा कॉस्ट प्राइस कितना है, चार सौ पचास दिया है। यहाँ पे कॉस्ट प्राइस कितना दिया है, चार सौ पचास दिया है, ठीक। इसका हम लोग बीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, बीस परसेंट कहने का मतलब सिक्स बाई फाइव आएगा। चाहे सिक्स बाई फाइव करिए चाहे ऐसे बीस करिए, ठीक है। ये गया जीरो गया, ये गया जीरो गया, पैंतालीस दूनी नब्बे, ठीक है, ये नब्बे हो गया, ओके। तो इतना प्रॉफिट हुआ है। अब इस ये नब्बे को हम लोग क्या करेंगे, चार सौ पचास में ऐड करेंगे ना, क्योंकि प्रॉफिट हुआ है। तो प्रॉफिट हुआ यानी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होना चाहिए, तो सेलिंग प्राइस हम लोग निकाल रहे हैं, तो सेलिंग प्राइस ज़्यादा होना चाहिए कॉस्ट प्राइस से, क्योंकि प्रॉफिट हुआ है। तो चार सौ पचास कॉस्ट प्राइस प्लस ये जो आपका प्रॉफिट हुआ है नब्बे, ये आ जाएगा सेलिंग प्राइस, ठीक। यहाँ से कितना हो गया ज़ीरो और नौ पाँच कितना चार और ये एक पाँच, पाँच सौ चालीस, ये सेलिंग प्राइस आ गया आपका, ठीक, पाँच सौ चालीस हो गया। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या है कि मार्केट प्राइस कितना था, हंड्रेड था, और बेचा कितने पे है, दस परसेंट डिस्काउंट पे, यानी बेचा यानी ये भी सेलिंग प्राइस है। अब ये सेलिंग प्राइस और ये सेलिंग प्राइस बराबर हो जाए, कर दीजिए, ठीक है, कितना, ये चार सौ पचास, ठीक, ये जीरो से जीरो गया, पाँच सौ चार, सॉरी पाँच सौ चार, जीरो से जीरो गया और नौ से कितने बार में, छः बार में गया, ठीक है। जब एक की वैल्यू छः है तो हमको क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में, मार्केट प्राइस क्या होगा। जब एक की वैल्यू छः है तो सौ की वैल्यू कितनी होगी, छः सौ हो जाएगी। दोनों साइड हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो गया छः सौ, ठीक, आंसर आपका आ गया। मार्केट प्राइस कितना हो गया, छः सौ हो गया। यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर, सिंपल। आप बस कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे सब आ जाएगा आपसे, ऑटोमेटिक बनना लगेगा। आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे ना कॉन्सेप्ट वाइज, तो ऑटोमेटिक सब धीरे धीरे आंसर निकल आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है, a trader buys an article for rupees बारह सौ। कोई एक ट्रेडर है, वो एक आर्टिकल खरीदा, कितने में, बारह सौ में खरीदा, खरीदा यानी कॉस्ट प्राइस है ये, ठीक, बारह सौ में, और list it thirty percent above the cost price. List मैंने क्या बताया था कि लिस्ट प्राइस भी बोल दे तो हम लोग उसको मार्केट प्राइस कहेंगे, ठीक है। मार्केट प्राइस और लिस्ट प्राइस एक ही है, ठीक है। और देखिए बारह सौ में खरीदा, ठीक है, कोई भी मान लीजिए मैंने दुकान लगाया, ठीक है, मैं दुकान लगाया, मैं थोक में कहीं से माल लाया, वो बारह सौ का था, ठीक है। अब बारह सौ को ला करके मैं मार्केट में अपने उसका दाम कितना, तीस परसेंट एबव the CP, यानी जो सीपी है यानी बारह सौ है, इससे तीस परसेंट अधिक मैं दुकान पे चपका दिया कि मार्केट प्राइस इतना है, ठीक। फिर क्या बोलता है इसमें कि he then sell it after allowing a discount of बीस परसेंट। उसके बाद जब ये तीस परसेंट ज़्यादा सीपी से तीस परसेंट ज़्यादा का मार्केट प्राइस लगाया, उसके बाद उसने डिस्काउंट दे दिया बीस परसेंट का, ठीक है। तो find the SP and the profit price. अब उसके बाद पूछ रहा है कि कितने पे बेचा होगा और कितना प्रॉफिट हुआ होगा, ये आप निकालिए, ठीक है। अब देखिए कॉस्ट प्राइस कितना है, बारह सौ है, ठीक है। अब मैं मार्केट प्राइस जो लगाया हूं, इस कॉस्ट प्राइस का क्या बोल रहा है, above the CP, thirty percent above the CP, ठीक है, यानी बारह सौ का थर्टी परसेंट निकालो, थर्टी परसेंट निकाल लिए, ये ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री और ये जीरो, ठीक, तीन सौ साठ रुपये ज़्यादा, यानी बारह सौ प्लस तीन सौ साठ रुपये is equal to कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ साठ रुपये। ये मार्केट प्राइस मैंने लगा दिया, ठीक, ये मार्केट प्राइस निकल गया। इतने में मैं खरीद के लाया और दुकान पे मैं बोल दिया कि भाई ये मार्केट प्राइस है, मैं इतने में बेचूंगा, ठीक। अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि बीस परसेंट का डिस्काउंट देता है। मैंने फिर बोल दिया कि चलो इसमें मैं बीस परसेंट का डिस्काउंट दे दूंगा आपको, ठीक है। जब बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है मार्केट प्राइस पे, तो पंद्रह सौ साठ का बीस परसेंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ये हो गया जीरो गया, ये गया जीरो गया। अब एक सौ छप्पन दूनी कितना हो जाएगा आपका, आ, ये एसपी आपका हो जाएगा पन तीन सौ बारह, तीन सौ बारह, छः दूनी बारह और पाँच पाँच दस, एक ग्यारह और एक दो, ठीक, हाँ तीन सौ बारह हो गया, ठीक है। ये तीन सौ बारह डिस्काउंट दिया गया मार्केट प्राइस पे, सॉरी ये मार्केट प्राइस नहीं है, मार्केट प्राइस पे मैंने ये आपका मार्केट प्राइस निकला। अब ये आपका क्या निकलेगा, ये डिस्काउंट निकलेगा, ठीक है। डिस्काउंट इतना, इतने रुपए का डिस्काउंट दिया, यानी कितने पे, किस पे दिया हूँ मैंने, मार्केट प्राइस पे। हमेशा डिस्काउंट किस पे देंगे, मार्केट प्राइस पे देंगे। तो तीन सौ बारह का मैंने डिस्काउंट दे दिया, तो हमको सेलिंग प्राइस निकालना है। तो सेलिंग प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस होता है हमारा मार्केट प्राइस माइनस डिस्काउंट, ठीक, ये होता है। तो मार्केट प्राइस हमारा कितना था, पंद्रह सौ साठ था, और माइनस डिस्काउंट कर देंगे तीन सौ बारह, तो कितना आ जाएगा ये आपका, इधर आठ हो जाएगा, ये हो गया आपका चार, ये दो एक, ये बारह सौ अड़तालीस, यानी सेलिंग प्राइस आपका बारह सौ अड़तालीस आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन पे आप सीधे देख लीजिए, यहाँ पे क्या पूछा था, सेलिंग प्राइस पूछा था और प्रॉफिट बोला था। बारह सौ अड़तालीस कहाँ पे दिख रहा है, ये आपको ऑप्शन सी में दिख रहा है, तो सीधे आप मार्क कर देंगे। इसके बाद अगर मान लीजिए सेलिंग प्राइस ना बोलता, ठीक है, उसके बाद आपको सीधे प्रॉफिट परसेंट बोलता, तो इसको भी बता रहा हूँ मैं कैसे निकालेंगे, ठीक है। निकालना तो पड़ेगा, यहाँ पे तो जैसे ऑप्शन एक ही दिया है तो सीधे आप यहाँ पे डायरेक्ट देख करके मार सकते हैं, लेकिन मैं ये भी बता दूं कि प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालेंगे। देखिए सेलिंग प्राइस हमारा कितना हो गया बारह सौ अड़तालीस, और कॉस्ट प्राइस कितना है हमारा बारह सौ है, तो हम लोग प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालते हैं, प्रॉफिट परसेंट जब प्रॉफिट होता है यानी सेलिंग प्राइस ज़्यादा होता है और कॉस्ट प्राइस कम होता है, यानी बारह सौ अड़तालीस में ये सेलिंग प्राइस ज़्यादा है, बारह सौ अड़तालीस में बारह सौ माइनस करेंगे यानी कितना आएगा, फोर्टी एट आएगा। अब डिवाइडेड करते हैं किससे, सीपी से करते हैं, तो ये बारह सौ हो गया, इंटू हंड्रेड कर देंगे, ठीक है, ये गया ये गया ये गया ये गया, अब बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, तो यानी फोर परसेंट आपका ये प्रॉफिट परसेंट आ गया, ठीक है, प्रॉफिट परसेंट यानी चार परसेंट प्रॉफिट परसेंट आ गया, ठीक, ऐसे निकालना है, ठीक है। एकदम कॉन्सेप्ट आप दिमाग में क्लियर रखेंगे तो सब ऑटोमेटिक आपका निकलते आएगा, ठीक। इतना टाइम लग रहा है आपको समझाने में, आप लोग जब करेंगे तो ये कुछ टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। सीधे यहाँ पे सीपी लिखे, एमपी लिखे, एमपी का हम लोग तीस परसेंट निकाल के जो भी आया इतना निकाल दिए, एमपी आ गया, ठीक। डिस्काउंट निकालने के लिए एमपी पे हम लोग जितना परसेंट डिस्काउंट दिया है इसका उतना परसेंट निकाल ले, तीन सौ बारह डिस्काउंट आ गया। अब ये माइनस कर देंगे इसमें हम लोग डिस्काउंट में, तो सेलिंग प्राइस आ जाएगा, और सेलिंग प्राइस आ गया तो फिर उसके बाद हम लोग ये प्रॉफिट परसेंट निकाल लेंगे सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस से, ठीक। तो ऐसे आप लोग को सॉल्व करना है, ठीक है। एग्जाम में भी एकदम ऐसे ही ट्रिकी सॉल्व करना है, ठीक।
देखिए अब इस क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, a dealer make profit of twenty percent even after giving a ten percent discount on the advertise price. Advertise price बोले, लिस्ट प्राइस बोले, मार्केट प्राइस बोले, एक ही है, ठीक है। टेन परसेंट डिस्काउंट किस पे दिया, मार्केट प्राइस पे। कोई एक स्कूटर सामान खरीद रहा था, ठीक है, सामान जब कोई एक डीलर खरीदा तो उसको प्रॉफिट कितना हुआ, बीस परसेंट का हुआ। और उसको जब मतलब डिस्काउंट दे दिया बेचने पर, जब डिस्काउंट दिया दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, उसके बाद भी बीस परसेंट, बीस परसेंट उसको लाभ हुआ, ठीक है। He makes a profit of पचहत्तर सौ on the sale of the scooter, the advertise price was. अब देखिए यहाँ पे एडवर्टाइज प्राइस यानी मार्केट प्राइस पूछ रहा है कितना होगा अगर उसको प्रॉफिट हुआ पचहत्तर सौ का। पहले तो वो कोई वो एक स्कूटर बेचा, एक स्कूटर को वो अपने दस परसेंट डिस्काउंट दे दिया, जो भी उसका मार्केट प्राइस रहा होगा, ठीक है। मार्केट प्राइस मान के चलो ये पूछ रहा है तो वही एक्स जो भी था उस पर उसने दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, उसके बाद उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ। और ये बीस परसेंट का जो प्रॉफिट है ना, वही मान यहाँ पे दिया है कि पचहत्तर सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है। पचहत्तर सौ प्रॉफिट is equal to बीस परसेंट, ठीक। अब देखिए यहाँ पे एडवर्टाइज प्राइस पूछा है, ठीक है। अब आप सभी को पता है अगर हमें सेलिंग प्राइस निकालनी हो, सेलिंग प्राइस निकालनी हो तो हम क्या करते हैं, मार्केट प्राइस पे जो भी जितना भी परसेंट डिस्काउंट रहता है वो सेलिंग प्राइस के बराबर रहता है ना। तो मार्केट प्राइस पे कितना दिया है, दस परसेंट का डिस्काउंट दिया है, यानी दस परसेंट हम लोग दस परसेंट वन बाई हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। डिस्काउंट दिया है तो इसका दस परसेंट भी माइनस करेंगे, लेकिन आपको ये नहीं करना है, ठीक है। आपको क्या करेंगे, मार्केट प्राइस इनटू दस परसेंट का कहने का मतलब क्या होता है, दस परसेंट is equal to वो एक बटा दस। अगर डिस्काउंट दिया यानी लॉस में गया है तो यानी एक लॉस में दस है, दस का था एक लॉस गया तो यानी कितना बचा, नौ बटा दस बचा, ठीक है। तो यहाँ पे आप नौ बटा दस करेंगे, ठीक है। अगर आप ये करते ना तो उसके बाद जो ये वैल्यू आता है उसके बाद आपको फिर से माइनस करता, मार्केट मा, मार्केट प्राइस में माइनस करना पड़ता, ठीक है। तो आप ये नहीं करेंगे, ठीक है। तो अगर हम सेलिंग प्राइस निकालते हैं तो सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं, मा-, मार्केट प्राइस पे आपको जितना डिस्काउंट रहता है उसी के बराबर निकालते हैं ना। और इसके अलावा सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं, अगर आपको कॉस्ट प्राइस दिया है और उस पर प्रॉफिट हो रहा है, कितने यहाँ पे दिया है ना, प्रॉफिट दिया है बीस परसेंट, बीस परसेंट यानी अगर हम कॉस्ट प्राइस को सौ लेते हैं, कॉस्ट प्राइस को सौ लेते हैं तो बीस परसेंट प्रॉफिट होना, होना हो रहा होता है, तो कितना हो जाता है, एक सौ बीस परसेंट हो जाता है कि नहीं। तो ये एक सौ बीस परसेंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो गया, ठीक है। C P into C P into one twenty by hundred is equal to S P निकलता है। और अगर हमको मार्केट प्राइस के थ्रू निकालना है तो मार्केट प्राइस इंटू डिस्काउंट जो भी रहता है वो उसके इक्वल से निकलता है, ठीक है। अब देखिए ये तो आपको इक्वेशन पता चल गया। अब आपको क्या बोल रहा है कि मार्केट प्राइस निकालना है, यानी आपको ये निकालना है। अगर इसमें से हमको या तो एसपी पता चल जाए या तो सीपी पता चल जाए, ठीक है। इसमें से अगर हमको कोई पता चल जाएगा तो हमारा मार्केट प्राइस निकल आएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, लेट करिए कि सीपी, सीपी कितना है, हंड्रेड है, ओके। अब जब हंड्रेड है सीपी तो आ, आप एक काम करिए, इसको छोड़िए, ये लंबा लंबा ऊपर जाएगा, इसको हटाइए। आप क्या करिए, सीधे से डिस्काउंट यहाँ पे दिया है, डिस्काउंट परसेंटेज कहाँ गया, ये डिस्काउंट दिया है, ठीक। तो आप सबसे पहले ये करिए कि क्या होता है आपका ये डिस्काउंट निकालना होगा तो किसके बराबर होगा, ये S P minus C P upon C P into hundred के बराबर हो जाएगा, ठीक। जो भी है ये प्रॉफिट का परसेंट कहो या फिर डिस्काउंट कहो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको प्रॉफिट, हाँ डिस्काउंट दिया है कितना, सॉरी ये हम्म, गड़बड़ हो गया यार। आइए इस क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर इस पे क्या बोल रहा है, a single discount equivalent to the three successive discount of five percent, ten percent and twenty percent is. देखिए अब ये तीन सक्सेसिव डिस्काउंट है, एक पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, ठीक है। ये सक्सेसिव मतलब बढ़ते जा रहा है, ठीक है। जब ये सक्सेसिव डिस्काउंट है तो इसके इक्विवेलेंट कोई एक सिंगल डिस्काउंट होगा, वो कौन सा होगा यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, डिस्काउंट बात, डिस्काउंट की बात चल रही है, यानी मार्केट प्राइस आएगा और सेलिंग प्राइस आएगा, ठीक है। देखिए अब सक्सेसिव डिस्काउंट यानी पाँच परसेंट हम लोग का क्या होगा, पाँच परसेंट क्या लेते हैं हम लोग, पाँच परसेंट को हम लोग क्या लेंगे, पाँच परसेंट को एक बटा बीस लेते हैं ना, एक बटा बीस लेते हैं, यानी अगर डिस्काउंट दिया है तो यानी घाटा हो रहा है, यानी ये कितना हो जाएगा, उन्नीस बटा बीस हो जाएगा। और दस परसेंट को क्या लेते हैं, एक बटा दस लेते हैं, ये भी डिस्काउंट दिया है तो ये नौ बटा दस हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह बीस परसेंट को क्या लेंगे, एक बटा पाँच लेते हैं, यानी डिस्काउंट दिया तो चार बटा पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए मार्केट प्राइस सेलिंग प्राइस क्या करिएगा, यहाँ पे आपका मार्केट प्राइस कितना है, बीस रुपये, डिस्काउंट देने के बाद सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, उन्नीस रुपये हो जाएगा, ठीक। अब दूसरा दस परसेंट यानी दस आपका मार्केट प्राइस है और डिस्काउंट देने के बाद नौ हो जाएगा। अब दूसरा लास्ट क्या है, तीसरा पाँच परसेंट, हाँ बीस परसेंट है तो यानी पाँच आपका मार्केट प्राइस है और डिस्काउंट देने के बाद क्या हो जाएगा, वो चार हो जाएगा, ठीक है, यानी सेलिंग प्राइस आपका चार हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या करिए, सीधे तीनों को मल्टीप्लाई करिए, ये फाइव टू जा टेन और टेन इंटू टेन वन थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। ये वन थाउजेंड हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई करिए, फोर नाइन या थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स इंटू नाइनटीन करेंगे तो आपका लगभग ये चार सौ चौरासी आएगा, ठीक। अब इसमें से ये कितना कम है, आप माइनस करिए इसको, तो ये आएगा तीन सौ सोलह, तीन सौ सोलह कम है, ठीक है। अब ये आपका तीन सौ सोलह कम है, यानी हमको सिंगल डिस्काउंट बोल रहा है, तो तीन सौ सोलह कितने में से, मार्केट प्राइस हमेशा नीचे रहता है ना, जैसे सीपी नीचे रहता है वैसे मार्केट प्राइस दिए रहे तो मार्केट प्राइस नीचे रहेगा। तीन सौ सोलह कम है वन थाउजेंड में इंटू हंड्रेड, ये हो गया, ये हो गया, ये कटा, ये कटा, यानी three point one six, thirty one point six, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसका आंसर आ जाएगा सी, थर्टी वन पॉइंट सिक्स, ठीक, इतना परसेंट हो जाएगा सिंगल डिस्काउंट, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, the market price of an article is fifty percent above its cost price. एक मार्केट प्राइस है किसी आर्टिकल का, वो पचास परसेंट अधिक है उसके कॉस्ट प्राइस से, ठीक। When the market price, इसको आप सबसे पहले स्टार कर लीजिए, किसी भी तरह आप इसको रट लीजिएगा क्वेश्चन को, ठीक है। नहीं समझ में आएगा दोबारा पढ़िएगा, लेकिन पढ़ लीजिएगा, कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा ट्रिकी है, ठीक है। The market price of an article is fifty percent above the cost price, यानी जो कॉस्ट प्राइस है उससे पचास परसेंट अधिक है आपका मार्केट प्राइस, ठीक है। When the market price and selling price both are increased, जब मार्केट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों बढ़ाते हैं बीस परसेंट से, तो जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट बिकम डबल, तो जो प्रॉफिट है वो डबल हो जाता है, ठीक है। If original market price is तीन सौ, अगर ओरिजिनल मार्केट प्राइस कितना दिया है, तीन सौ दिया है, तो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस क्या होगा, ठीक। ध्यान से समझिएगा, एकदम ध्यान से समझिएगा, जो भी है सब फोकस करिएगा इस पर मैं कैसे समझा रहा हूँ। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन कैसे करेंगे। देखिए क्या बोल रहा है, market price of an article is fifty percent above the cost price. एक यहाँ पे आप मार्केट प्राइस बना लीजिए, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस बना लीजिए और यहाँ पे सेलिंग प्राइस बना लीजिए, ठीक, बना लिया। अब यहाँ पे प्रॉफिट बना लीजिए, क्योंकि प्रॉफिट भी बोल रहा है ना, प्रॉफिट बिकम डबल। अब देखिए क्या बोल रहा है कि market price of an article is fifty percent above the cost price. मान लो कॉस्ट प्राइस हम लोग सौ ले लेते हैं, ठीक है। अब मार्केट प्राइस क्या बोल रहा है, पचास परसेंट अधिक है कॉस्ट प्राइस से, यानी ये हो जाएगा डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे सेलिंग प्राइस आपको दिया नहीं तो इसको एक्स ले लीजिए, ठीक। अब प्रॉफिट हमें निकालना होता है, प्रॉफिट तो कैसे निकालते हैं, सेलिंग प्राइस में कॉस्ट प्राइस माइनस करते हैं ना, तो यानी एक्स माइनस हंड्रेड हो गया, ये आपका प्रॉफिट हो गया, ठीक। अब देखिए पहला हो गया। अब दूसरा क्या बोल रहा है कि market price and selling price both are increase by twenty percent, यानी इसको भी बीस परसेंट से बढ़ा दें बीस परसेंट से और सेलिंग प्राइस को भी बीस परसेंट से बढ़ा दें, ठीक। दोनों को बीस परसेंट से बढ़ाने का मतलब इसको बढ़ाएंगे बीस परसेंट तो डेढ़ सौ का बीस परसेंट कितना हो गया, तीस आ गया, और तीस में तीस इसमें ऐड करेंगे तो यानी कितना हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा, ठीक है। डेढ़ सौ का तीस बीस परसेंट कितना हो जाएगा, थर्टी होगा ना, और थर्टी इसमें ऐड करेंगे तो बढ़ करके कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा, एक्स का बीस, एक्स का बीस परसेंट करेंगे तो देखिए क्या होगा, यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, बीस परसेंट ये हो गया। अगर हम एक्स का ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज करेंगे यानी हम कोई चीज़ हंड्रेड लेते हैं तो ये वन ट्वेंटी होता है, ठीक है, वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड होगा, ये गया ये गया, ठीक है, ये वन पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने जीरो लिख दिया था, सॉरी my mistake, ठीक है। ये वन पॉइंट टू एक्स होगा, ठीक, ये भी वन पॉइंट टू एक्स होगा, ये one point two x minus hundred हो जाएगा प्रॉफिट, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, जब बढ़ा दिया गया तो जो ये दूसरा है ये इसका डबल हो जाता है, यानी इसका डबल हो जाता है, यानी टू इंटू ये हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से आप x की वैल्यू निकाल लीजिए, one point two x minus hundred is equal to two x minus two hundred, ठीक। टू एक्स अब ये इधर जाएगा और ये इधर आ जाएगा, तो ये टू हंड्रेड इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो यहाँ क्या बचेगा, सौ बचेगा, और ये टू एक्स है इधर चला जाएगा तो ये कितना बचेगा, टू एक्स में वन पॉइंट टू करेंगे माइनस तो जीरो पॉइंट एट एक्स बचेगा, ठीक है। अब अब यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये hundred upon zero point eight है, पॉइंट हटाएंगे तो इंटू टेन हो जाएगा। अब इसको काटेंगे तो कितना, ये चार बार में, ये पाँच बार में, फिर चार से सीधे सीधे चार से इसको पच्चीस बार में काट दीजिए, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन ट्वेंटी फाइव आ गई ना। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, वन ट्वेंटी फाइव आ गई, यानी ये अब आपका जो एस पी है ये कितना आ गया, वन ट्वेंटी फाइव आ गया, ओके। अब क्या, अब क्या बोल रहा है, ये अभी ओरिजिनल नहीं आया, याद रखिएगा। ओरिजिनल एमपी क्या था, हमने तो डेढ़ सौ यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से लिया था ना, डेढ़ सौ तो माना था मैंने, सौ माना था सीपी, तो पचास इससे अधिक था एमपी। अब ओरिजिनल क्या दिया है, ये डेढ़ सौ, यहाँ पे तीन सौ दिया है मार्केट प्राइस, ठीक है। ओरिजिनल तीन सौ दिया है, यानी एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी, ठीक है। एक, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक की वैल्यू टू आ जाएगी, ठीक है। अब आपका उसी तरह यहाँ पे ये जो x आया है ये वन ट्वेंटी फाइव आया है, अब इसको भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब आपका जो होगा selling price, original selling price आ जाएगा, यानी कितना हो जाएगा ये, ये आपका हो जाएगा जीरो फाइव टू, यानी टू फिफ्टी, टू फिफ्टी यहाँ पे ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान से समझ लीजिए, एक बार दोबारा मैं समझा दे रहा हूँ। Cost price, market price, selling price, hundred दिया था, हंड्रेड लिया था मैंने, माना था, और क्या बोला था, पचास परसेंट अधिक होगा मार्केट प्राइस, तो पचास परसेंट अधिक हंड्रेड का डेढ़ सौ हो गया, और सेलिंग प्राइस नहीं दिया था, सेलिंग प्राइस नहीं लिया, ठीक है। और यहाँ पे प्रॉफिट कितना दिया है, एक्स माइनस हंड्रेड दिया है, ठीक।
एक्स माइनस हंड्रेड। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट हम जब निकालते हैं तो सेलिंग प्राइस में कॉस्ट प्राइस माइनस करते हैं, तो सेलिंग प्राइस ये है आपका एक्स और कॉस्ट प्राइस हो गया हंड्रेड, ठीक है। अब दूसरे बार में क्या बोला था कि अगर बीस बीस परसेंट मार्केट प्राइस और सेलिंग पर, सेलिंग प्राइस बढ़ा दिया जाए तो ये वन एट्टी हो जाएगा, बीस परसेंट बढ़ाएंगे और ये कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट टू एक्स हो गया। और कॉस्ट प्राइस की बात नहीं किया था, ये वही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉफिट क्या हो जाएगा, ये one point two x selling price minus cost price, one point two x minus hundred हो जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है उसके बाद कि जब बढ़ाने, बढ़ाते हैं तो प्रॉफिट जो है डबल हो जाता है, ठीक है। जो ये प्रॉफिट हुआ है ना, ये प्रॉफिट हुआ है, ये डबल हो जाता है, किसका, इसका, ठीक है। तो ये one point two x minus hundred जो है ये डबल हो गया किसका, एक्स माइनस हंड्रेड का। तो यहाँ से हम लोग एक्स की वैल्यू निकाल लिए तो एक्स की वैल्यू आ गई। अब ओरिजिनल नहीं आई थी क्योंकि ओरिजिनल आपको मार्केट प्राइस कितना दिया था, तीन सौ दिया था, और हमने माना कितना था, डेढ़ सौ। तो यहाँ से एक की वैल्यू निकालेंगे तो ये दो बार में कटेगा ना, डेढ़ सौ से तीन सौ दो बार में कटेगा, तो एक की वैल्यू दो आ गई। तो उसी तरह जो एक्स आया है वो भी मैं, मैंने माना था, तो जो आया है इसको भी टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एक की वैल्यू दो है, तो वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे दो को, तो हमारा जो है ओरिजिनल सेलिंग प्राइस आ जाएगा। क्लियर। देखिए अब लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, a dealer make a profit of twenty percent even after giving a ten percent discount on the advertised price of a scooter. If he makes a profit of rupees पचहत्तर सौ on the sale of the scooter, the advertise price was advertise price, listed price, market price, कुछ भी बोले एक है, ठीक। अब देखिए, अब मैं समझाता हूँ क्वेश्चन क्या बोल रहा है। A dealer make a profit, dealer बीस परसेंट का प्रॉफिट पाता है जब वो दस परसेंट डिस्काउंट पे अपना, अ, जो एडवर्टाइज प्राइस था उसका, उस पर दस परसेंट डिस्काउंट देता है, और, अ, जब डिस्काउंट देने के बाद जब बेचता है तो उस पर बीस परसेंट का उसको प्रॉफिट होता है, ठीक है। अगर उसको जो प्रॉफिट होता है वो पचहत्तर सौ के बराबर होता है, यानी यहाँ पे जो प्रॉफिट हुआ है बीस परसेंट का हुआ है और यहाँ इसी का वैल्यू दे दिया है कि वो पचहत्तर सौ है, ठीक है। रेट दे दिया है, बीस परसेंट बोले चाहे, उम, दाम में बोल दे तो ये एक बराबर है, ठीक है, ये इसके बराबर है, ठीक। तो on the sale of the scooter, ठीक है, जब बेचता है तो, यानी जब बेचता है तो पचहत्तर पर पचहत्तर सौ रुपये का उसको प्रॉफिट होता है, यानी ये पचहत्तर सौ जो रुपये है वो बीस परसेंट का है, बीस परसेंट प्रॉफिट है, ठीक है। तो एडवर्टाइज प्राइस क्या होगा, यानी मार्केट प्राइस क्या होगा, ठीक है। अब देखिए आप लोग सभी जानते हैं अगर हमको सेलिंग प्राइस निकालनी होती है तो मार्केट प्राइस इंटू जो भी डिस्काउंट रहता है, डिस्काउंट कितना यहाँ पे है, टेन परसेंट है, ten percent, ten percent is equal, ten percent is equal to one by ten होता है, यानी दस का है एक का नुकसान हुआ, ठीक। तो यानी ये नौ बटा दस हो गया ना, तो नौ बटा दस ये किसके बराबर हो जाता है, सेलिंग प्राइस। ये सेलिंग प्राइस निकालने का फॉर्मूला है, ठीक है। आपको ये पता है कि हमको सेलिंग प्राइस निकालना है तो ऐसे करेंगे, ठीक है। अब अगर ये मार्केट प्राइस दिया है तब सेलिंग प्राइस ऐसे निकलता है। अगर कॉस्ट प्राइस दिया है तो कैसे निकलता है, कॉस्ट प्राइस इंटू जो आपका प्रॉफिट परसेंट दिया रहता है वो होता है, यानी 20% प्रॉफिट, यानी कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस हम लोग कोई भी होता है तो 100 लेके चलते हैं, तो यहाँ पे 20% दिया यानी 120 बटा 100, ठीक है। अब ये इक्वेशन बन गया, ठीक है। अब आपको मार्केट प्राइस निकालना है, आपको ये पता चल जाए या फिर ये पता चल जाए तो यहाँ से आपका मार्केट प्राइस निकल आएगा, ठीक है। अब देखिए, अब देखिएगा सॉल्यूशन कैसे कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे क्या होगा कि आपका जो प्रॉफिट दिया है, यहाँ पे प्रॉफिट कितना दिया है, 7500 का दिया है। तो प्रॉफिट क्या होता है, profit is equal to selling price minus cost price होता है, ठीक। तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट कितना दिया है, 7500 दिया है, is equal to selling price नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया है, और कॉस्ट प्राइस कुछ नहीं दिया है, तो कुछ रहने दो ऐसे, ठीक है। ये हो गया, ठीक। अब उसके बाद यहाँ पे क्या दिया है, अ, ये प्रॉफिट परसेंटेज दिया है। ये प्रॉफिट का, अ, प्रॉफिट निकालने का था, अब प्रॉफिट परसेंटेज दिया है, यानी प्रॉफिट परसेंटेज कितना होता है, profit percentage is equal to selling price minus cost price upon cost price into hundred होता है। ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है, सबको पता है। तो यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट कितना दिया है, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में कितना दिया है, प्रॉफिट परसेंट 20 दिया है, 20 दिया है ना। तो ट्वें-, जब 20 दिया है प्रॉफिट परसेंट, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, 20 बराबर सेलिंग प्राइस। अब देखिए, अब यहाँ से सेलिंग प्राइस की वैल्यू हम क्या निकालेंगे, जब, ए, सेलिंग एसपी, ये जब सीपी को हम यहाँ भेजेंगे, इस साइड भेजेंगे, तो ये हमारी सेलिंग प्राइस निकल आएगी, ठीक है। यानी ये 7500, अब जब सीपी को इधर भेजेंगे तो ये प्लस माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यानी प्लस सीपी हो गया, ठीक है। तो इसके जगह पे हमने ये लिख दिया, ठीक है। अब ये क्या बचा, माइनस सीपी बचा अपॉन सीपी है इंटू हंड्रेड है, ठीक है। ये सीपी से ये सीपी कैंसिल, जब ये सीपी इधर जाएगा और ये इधर आएगा, तो सीपी is equal to, अ, पचहत्तर सौ गुणे हंड्रेड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, ठीक है। ये गया आपका, ये गया, ठीक है। अब ये 50 बार में गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी सीपी कितनी आ गई, सीपी, ठीक, ये आपका सीपी आ गया, ठीक। पचहत्तर सौ plus CP minus CP, ये गया, ये गया, ठीक। अब यहाँ पे सीपी आ गया आपका। अब देखिए अब क्या करना है, इसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि जब सीपी आ गया तो आप ये सीपी यहाँ पे रखेंगे और ये एसपी के बराबर है, ठीक है। जब ये सीपी यहाँ पे रखेंगे तो सीधे इसको इक्वेट कर दीजिए इससे। अब क्या आ जाएगा देखिए, ये एम पी इंटू नाइन बटा टेन बराबर सीपी की वैल्यू क्या आई है यहाँ से, 37500। तो यहाँ पे रख लीजिए 37500 इंटू वन ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ठीक। अब यहाँ से एमपी कितना निकल आएगा आपका, ये इधर जाएगा और ये नौ तीन से तीन बार में कटेगा और ये तीन से चालीस बार में कटेगा, ठीक। फिर तीन से ये भी कट जाएगा, एक सेवन पॉइंट फाइव हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो कितना आ जाएगा आपका, फिफ्टी थाउजेंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये मार्केट प्राइस निकल गया, जो ऑप्शन सी यहाँ पे है ये करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। तो ये ऐसे सवाल हैं, ये आप लोग थोड़ा सा, ये थोड़ा सा हैवी मतलब टफ लेवल का क्वेश्चन था, बा, बाकी मैं करा दिया हूँ, कॉन्सेप्ट आपको सब कुछ क्लियर ही होगा, ठीक है। तो इस पर आप लोग प्रैक्टिस करिए जितना हो सके। बाकी मैं अगला सेशन जो लाता हूँ एसआई और सीआई का लाता हूँ, ठीक है, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसमें से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। बाकी आप लोग प्रैक्टिस करिए, कल के सेशन पे हम लोग मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।